आज स्मार्ट फोन्स हर किसी के लाइफ का एक important हिससा बन चुका है इसके बीना तो जैसे लाइफ अधूरी सी हो गई है आज कल के स्मार्ट फोन्स ने काम को और भी ज़्यादा असान बना दिया है फिर चाहे आपको अपना bank account detail चेक करना हो या किसी को money transfer करना हो अजकर हर चीज़ बस एक smartphone से आप इसली कर सकते हैं लेकिन कुछ गलतियों की वज़े से आपके smartphone की life कम हो सकती है और इससे आपको problems भी हो सकती है Smartphones पे अगर आप भी जाने अन जाने में ये गलतिया करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ common mistakes के बारे में बताऊंगा ताकि आप ऐसे common mistakes करने से बच सके तो hello guys, welcome to Indeed Technology गलत charger का यूज़ करना कई लोग phone को किसी भी charger से charge कर लेते हैं उन्हें लगता है कि अगर cable connector उनके phone के साथ fit हो रहा है तो ये ठीक है लेकिन phone को जहां तक संभव हो original charger से या supported charger के साथ ही charge करें कभी भी सस्ते local charger का use ना करें इससे आपके phone की battery health खराब होती है इसलिए हमेशा trusted brand का charger को ही खरीदें या फिर original charger जो phone के साथ मिला है उसे ही use करें Google Play Store के अलावा दूसरी website से app डाउनलोड करना कुछ user Google Play Store पर app ना उपलवध होने पर किसी भी third party app store या website से app को डाउनलोड कर लेते हैं कई लोग app के APK को किसी भी unknown website से डाउनलोड कर लेते हैं लेकिन ये app malware affected हो सकते हैं वायरस या फिर spam के जरिये या आपके phone के साथ साथ आपको भी financially लुक्सान पहुंचा सकते हैं आपका personal data hack करके bank details लीक हो सकता है इसलिए हमेशा Play Store या App Store से ही app डाउनलोड करके यूज करें देखा आपने लापरवाई का नतीजा है latest Android OS या security update का डाउनलोड ना करना अच्छे mobile brands लगतार mobile के लिए security updates और OS यानी operating system की update रिलीज करते रहते हैं और ये बहुत जरूरी भी है क्योंकि ये आपके device की security को improve करते हैं इसके अलावा ये आपके phone को misleadingous attack से भी बचाता है और कभी-कभी इन ही update के थूरू new features add भी होते हैं कई बार कुछ problems भी fix हो जाती है इन updates के थूरू तो हमेशा अपने phone के operating system को up to date रखें तो बस आज की वीडियो में बस इतने ही ऐसे ही latest tech update के लिए चैनल को subscribe करके bell notification on करने हैं मिलते हैं अगले वीडियो में thank you for watching